बीती सत्ताईस जुलाई को यमुना पार के इलाके राजीव नगर में हुए गोलीकांड को लेकर अब आरोपी पक्ष भी सामने आया है। उनका कहना है कि अभी तक इस मामले में पूरा सच सामने नहीं आया है। इस मामले में झूठे बयान देकर उनके खिलाफ माहौल बनाया गया है, जबकि सच्चाई इससे विपरीत है। आइए आपको सुनवाते हैं आखिर क्या कुछ कहा परिजनों ने। जी,
और मैं ये कहना चाहती हूँ कि जल्द से जल्द हमें इंसाफ मिले, कोई ना कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए।
ये घटना क्या थी, थोड़ा ब्रीफ में आप।
बच्चों में लड़ाई हो गई थी, बच्चों की लड़ाई बाद में ख़त्म कर दी गई।
जी,
इन लोगों ने रात को झूठी कहानी बना के गोली के केस में हमें फंसा दिया गया। हमारे बहनों जो घर पे कभी नहीं आते, कभी कभी आ जाते ऐसे दो चार महीने में, कभी एक आध मिनट को आ गए तो आ गए, वरना कभी नहीं आते वो। बाकी झूठा केस लगाया गया हम पे, बाजी को हमारी फंसाया गया, साथ में बच्चा लेके गई हैं वो अपने। उन्हें मतलब जल्द से जल्द इंसाफ मिलना चाहिए।
दूसरे पक्ष का कहना है कि आपकी ओर से महिलाओं के हाथ में पिस्तौल थी, पुरुषों के हाथ में पिस्तौल थी, फायरिंग हुई है जिसमें एक पचास वर्षीय महिला घायल है।
जी सर, ये झूठा केस लगाया गया है। हमारी बहन को गोली चलाना नहीं आती, हमारे कोई नहीं चलाता गोली। ये झूठा केस है, हमारे घर की छानबीन भी कर दी गई, कोई गोली नहीं चली, कोई फायरिंग नहीं हुई।
अच्छा, क्या वजह मानती हैं आप? कह रही हैं कि हमने गोली भी नहीं चलाई, हमने कुछ किया भी नहीं, आपके लोग बंद हैं, तो क्या वजह मानती है इस दुश्मनी के पीछे?
दुश्मनी की इनकी पुरानी वजह है, गांव में हमने वोट नहीं दिए इन लोगों को, और थोड़ी सी जगह इन्होंने अभी कर मांगी थी, थोड़े से दिन हुए वो जगह नहीं दी हमने। हमारी
अच्छा, इस पूरे गोलीकांड पर आपका पक्ष क्या है,
हमारा पक्ष है
आप क्या कहना चाहती हैं इसको लेकर के फाइनली?
फाइनली हमारे लोगों को मतलब जल्द से जल्द बेल मिलनी चाहिए, हमारी बाजी को जल्द से जल्द छोड़ा जाए।
अच्छा, इसमें सुनने में आ रहा है कि आपके पक्ष में कुछ हैंडीकैप बच्चे हैं, उनका जिक्र करें, उनके बारे में बताएं।
जी हाँ, उनके दो हैंडीकैप बच्चे हैं, उनकी देखभाल कौन करेगा? अभी तो मैं हूँ, चलो मैं भी अपने चली जाऊँगी तो फिर कौन करेगा? मुझे बिठा के रखा है पुलिस वालों ने उनके बच्चों के पास कि आप इनकी देखभाल करो, तो मैं कैसे कर सकती हूँ दूसरे घर की देखभाल? मम्मी एक बूढ़ी सी है, वो भी बेचारी परेशान है, दर्द रहता है पैरों में, नहीं कर पाती, बहुत परेशान हो रहे हैं हम इनके बच्चों को। माँ माँ अगर जल्दी से जल्दी आ जाए तो अच्छी बात है।
अच्छा, आप कहते हैं हमने कुछ किया ही नहीं, लेकिन एक महिला को गोली लगी है, अस्पताल में भर्ती है, इलाज चला है, आप क्या कहेंगे उसके लिए?
जी सर, उसे कोई गोली नहीं लगी, उन्होंने नाटक कराया एक गोली का, और वो अपने पैरों से चल के आई थी। मेरे भाई ने देखा, उन्हें बताया भी था कि वो अपने पैरों से चल के गई है, गोली नहीं मारी, ये झूठा केस लगाया गया।
इस पूरी घटना में एक मानवीय पहलू यह भी है कि आरोपी नगीना के पांच बच्चे हैं, जिनमें से एक पांच महीने का बच्चा उनके साथ जेल में बंद है। बाकी बच्चों में से दो बच्चे, एक दिमागी तौर पर और एक शारीरिक तौर पर विकलांग हैं, जिनकी देखभाल का सहारा एकमात्र उनकी मां नगीना थी। उन बच्चों की मांग है कि उन्हें इंसाफ मिले और उनकी मां को रिहा किया जाए।
सीलमपुर में चालीस पचास साल से रह रहा हूँ मैं, और गांव में हमारा हम लोगों का जो है मकान है, और ये है पॉलिटिक्स तरीके का आदमी जिसका नाम अच्छन है।
जी।
तो ये अभी हम वोट डालने गए थे जिला पंचायत के, उसमें हम लोगों ने वोट नहीं दिए थे। उस रंजिश से इसने क्या करा क्या नहीं करा, मेरे बच्चे का भी नाम झूठा लिखा दिया जिसका नाम वसीम है। उस लड़के का नाम भी वसीम है, उसका नाम क्या नाम झूठा लिखा दिया और दूसरे बच्चे का भी लिखवा दिया। किस तरह से लिखवाया क्या करा मुझे तो कुछ मालूम नहीं है, मैं तो अपनी बच्ची के उसमें लगा हुआ हूँ रिकॉर्ड में।
आ, आप ये कह रहे हैं आप ये कह रहे हैं कि हमारा नाम झूठा लिखा गया है, तो आप पुलिस के पास गए, आपने दलील दी अपनी, तो पुलिस का क्या कहना है?
हाँ जी, पुलिस कह रही है वो तो लिख गया जी, जहाँ मोदी लिखा उसमें तो कटेगा नहीं। पुलिस का क्या कसूर है? पुलिस तो जो जैसे आप तहरीर देंगे वो लिखेगी। पुलिस बेचारी का क्या कसूर है? आप किसी को नाम लेंगे उसका नाम लिख जाएगा एफ I R में। मुझ मेरी मांग है मेरे बच्चे को बरी करा जाए।
अच्छा, अब आपकी मांग क्या है?
भाई मैं बेकसूर आदमी हूँ, मेरा कोई रिकॉर्ड नहीं है कहीं से कहीं तक किसी तरह का, मैं बिजनेसमैन आदमी हूँ।
अच्छा, आप कह रहे हैं वसीम वहां नहीं था, तो घटना के वक्त वसीम कहाँ था?
वसीम गया था खाना खाने वहाँ शाम के टाइम, उसकी दावत थी, फंक्शन था किसी चीज़ का। अब इसके बाद बाद में मुझे तो मालूम नहीं, मेरी बच्चा अस्पताल में एक, मैं आठ दिन से परेशान हूँ, सारे डॉक्यूमेंट है, सफदरजंग के सारे डॉक्यूमेंट है मेरे पास। बच्चा लड़की मेरी वहाँ है, मैं परेशानी में हूँ। अब मुझे जब मीडिया ने बताया उस पर सुना तो मैंने भागना दौड़ शुरू कर किया।
घटना बीती सत्ताईस जुलाई की है, जिसमें दो पक्षों की झड़प हुई थी और झड़प के बाद गोलीबारी में एक महिला घायल भी हुई थी। इस पूरे मामले में आरोपी पक्ष अभी तक सार्वजनिक रूप से मीडिया के सामने नहीं आया था, लेकिन अब उन्होंने प्रेस वार्ता कर पीड़ित पक्ष पर ही सवाल खड़े कर दिए हैं। मामला अभी जांच के दायरे में है। देखना होगा कि इन आरोपों के बाद ये घटना क्या रुख लेती है। New Delhi news folder bureau report.